आज हम देखेंगे पूर्णांक से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएं। मिथ्या धारणा एक, निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं पूर्णांक यानी इंटीजर्स है? कई बार यह समझ होती है कि सिर्फ ऋणात्मक संख्याएं यानी नेगेटिव नंबर्स ही पूर्णांक कहलाती है। इस समझ से ऑप्शन एक यह गलत जवाब दिया जाता है। इसी तरह पूर्णांक के समूह में धनात्मक संख्याएं यानी पॉजिटिव नंबर्स और ऋणात्मक संख्याएं हैं, यह पता होता है, लेकिन यह मिथ्या धारणा होती है कि इस समूह में शून्य नहीं है और ऑप्शन दो यह गलत जवाब दिया जाता है। सही समझ है कि पूर्णांक का समूह सभी ऋणात्मक संख्याओं, सभी धनात्मक संख्याओं और शून्य से मिलकर बनता है, इसलिए सही जवाब है ऑप्शन तीन। मिथ्या धारणा दो, प्राकृत संख्याएं यानी नेचुरल नंबर्स, पूर्ण संख्याएं यानी होल नंबर्स और पूर्णांक यानी इंटीजर्स में सही संबंध किस आकृति में व्यक्त होता है? कई बार प्राकृत संख्याएं, पूर्ण संख्याएं और पूर्णांक के नामों में उलझन के कारण इनमें संबंध प्रस्तापित करने में कठिनाई होती है। इसके कारण ऑप्शन एक या ऑप्शन दो ये गलत जवाब दिए जाते हैं। सही समझ यह है कि प्राकृत संख्याएं एक से लेकर अनंत तक है। पूर्ण संख्याओं का समूह प्राकृत संख्याओं के समूह में शून्य रखने से बनता है, यानी कि पूर्ण संख्याओं के समूह में प्राकृत संख्याएं भी आती हैं। इसी तरह से पूर्ण संख्याओं के साथ ऋणात्मक संख्याएं रखने से पूर्णांक का समूह बनता है, यानी कि पूर्णांक के समूह में सभी पूर्ण संख्याएं और सभी प्राकृत संख्याएं भी आती हैं। इस समझ से ऑप्शन तीन सही जवाब है। इस प्रकार आज हमने देखी पूर्णांक से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएं।